सब्सक्राइब और आज दी रेसिपी जो है इंस्टेंट जलेबी और वी बिना किसे फर्मेंटेशन दे बेकिंग प्राउडर बेकिंग सोड़ा कुछ भी आड़ नहीं करेंगे इस देवी चसी और इसनों फटा बटा सी बनाकर रेडि करेंगे और अगर तुसी हले तक सब्सक पहुंच सके और इस जलेबी नो देखके तुसी अंदाजा लगा सकते हो कि किन्नी वद्या क्रिस्पी जूसी रेस्पी तानों यह लाग रही है जलेबी जो है सडी सो इस तो बनाना श्यून शूरू करांगे और प्लीस मनों कमेंड करके जरूर दसना कि तुसी अगर इसनो पावडर है तुसी तो झाल शर्ची आंदा और देखक और फूर्टेशन नाल जो है जलेबी नो बना लाया है और इस सब्धी पहले चासनी बनाध्य है और जो फूर्मेंटेशन में आपना चानी जि द्यूश मत पना वाडरू conse這麼 forward we not baking soda और या यगना डेखके ज़लेवी न एक वारी इसनों ट्राय जरूर करना और मैंनों जरूर दसना कि तानों मेरी जो रेसिपी या और किस रादी लगी और एकदम माकिट स्टाइल जलेबी बनेगी बिना तानों पूरी ओवरनाइट जलेबी दे बैटर नों रखे बहुत वदिया जलेबी रेडी होएगी तो हून इसनों अच्छे तरीके दे नाल जो है फेंट ना है क्योंकि बैटर नों तुसी जीना जादा फेंट होगे उनी ही ताड़ी जलेबी जो है क्रिस्पी बनेगी और जो शुगर सिरफ है ताड़ा जलेबी दे अंदर तक प्रॉपर जा सकेगा जिस दे नाल और क्रिस्पी दे बनेंगे जलेबी दे बैटर रेडी हो चुकिया है और इसनों एक सॉस दी पॉटल दे विच तुसी बना सक दियो नहीं तो कोई भी इससे के दा पाइपिंग बैग ला सक दियो जिस दे वीच अपनी जलेबी नों पार करांगे और उस दिनाल बनावांगे तो मैं थे पाइ पॉर करन तो बाद प्रॉपर फिल करना इसनों क्योंकि अगर रहेगी तो प्रॉपर फिल नहीं होएगा तो इसनों पूरा परांगे असी अपने पाइपिंग बैग नू और उनस दे चोटा सारे कट लगा दे आंगे जिस दिना जलेबी बन सके पैन वीच असी है क्यों गर करें फिर उसे गयास नोगे और इस त्रीके नल बनावागे क्योंकि जो अपाज भी एड करांगे गरम होना चाहिए उसे बाद उसनों स्लो करना है क्योंकि जो ज़िए अच्छे त्रीके नल क्रिस्पी हो सके क्यों कि वह साथा गरम हो चुकिया है और असी पाइपिंग बै और इसरी के नल करना बहुत इजी है जरूरी नहीं है कि इसी मार्किट दी तरह परफेक्ट बिनाए बट तुसी ट्राय जरूर करना बहुत वधिया बनेगी इसरी के देनल भी ओता प्रॉपर लंबी लेंस बना दे कि चार-पांज जलेबी जो है इकठी एक लाइन दे विचा इसी बहुत वधिया हूई है ठोड़ी देर बाद क्रिस्प होंतो बाद असी पलट दे आंगे दूसरी तरफ कर देंगे ताकि दूसरी साइड तो भी वधिया तीकक्ये देनल जलेबी जो है वह क्रिस्प हो सक जाएगी वदिया क्रिस्पी जूसी जलेबी बहुत ही टेस्टी लग दिया खान देविच और कार्देविच बनाओ तुसे एकदम साफ सूथी जलेबी और मैंनों कमेंड करके जरूर दसांगे तानों मेरी आज दी रेसिपी जो है जलेबी दियो किस ट्रादी लगी तो इस व शुगर सिरब देविच सोग करने है पान तो साथ मिनट दिल शुगर सिरब देविच असे इसनों एड करांगे ताकि शुगर सिरब जो है और इसनों से गरम ही एड करने है शुगर सिरब देविच और शुगर सिरब भी जो है ताड़ा थोड़ा हलका गरम होना चाहिदा है बॉयल ना होए थोड़ा गरम होए ताकि चाशनी जो है अच्छे तीके देना शुगर सिरफ देविच जा सके तो इसे तीके न असी अपना सेकंड बैच भी बनाला मांगे जलेबी दाहून जदो तक सड़ा फर्स बैच जो है शुगर सिरफ देविच कोट हो रहा है उदो तक अपना सेकंड बैच भी बनाला मांगे और जदो तक एक बैच रड़ी होएगा सड़ा दूसरा बैच भी रड़ी हो जाएगा फिर असनों भी शुगर सिरफ देविच सोक करांगे तो तुसी देख सकते हो कि यह बला बैच भी जो है परफेक्ट है एकदम और जलेबी क्रिस हो जुकी है और हुन असी इसनों भी टरन करके दूसरी साइड तो इसनों सेकला मांगे और शुगर सिरफ देविच कोट करेंगे तो त्यार है फ्रेंट साड़ी आज दी कुरकरी जलेबी रसीली और इसनों देख कोई भी नहीं कह सकता कि तूसी इसनों कर देविच बनाया ह इसनों देख के अंदाजा लगा सकते हैं और सानु तानों साड़ी आज दी ये रसी जो है जलेबी किस चान दी लगी मनों कमेंड करके जरूर दसना और इसनों ट्राय जरूर करना और नेक्स रस्पी देख देरो कॉर्वर्ड और मेरे चैनल नों फॉलो करना ना पूलना त और फेस्बुक ते भी सो नेक्स आइस पीजली देख दिरो कॉर्वर थेंक यू